अस्सलाम वालेकुम, welcome to mathematics with codanics। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि binary operations क्या होते हैं और इनकी टाइप्स कौन-कौन सी हैं। देखते हैं जी इसकी डेफिनेशन। binary operation की डेफिनेशन क्या है जी? Let S be a non empty set. S एक नॉन एम्प्टी सेट है, इसका मतलब इसके एलिमेंट्स मौजूद हैं, खाली सेट नहीं है। देन फंक्शन और mapping in the form of asterisk from S to S into S. S to S into S मतलब कि एक ही सेट में मौजूद ये फंक्शन जब अप्लाई किया जाएगा तो ये क्या कहलाएगा, ये जब ऑपरेशन लगाया जाएगा तो ये क्या कहलाएगा, binary operation in S. It is denoted by asterisk from S to S, और ये किसके इक्वल आना चाहिए, जो हमारा एस सेट है उसी के एलिमेंट्स जो हैं उनके साथ आंसर जो है वो बिलोंग करना चाहिए। अब ये क्या कहता है जी, ये नॉन एम्प्टी सेट हो, ये पता लग गया खाली सेट होना चाहिए। अब ये फंक्शन और मैपिंग कह रहा है। फंक्शन क्या होता है, फंक्शन हम पढ़ते आए हैं कि लेट्स सपोज एक हमारे पास सेट है x का जिसके एलिमेंट है वन टू एंड थ्री, एक सेट है हमारे पास y का जिसके एलिमेंट्स हैं a b and c। अब इसका फर्स्ट का एलिमेंट फर्स्ट के साथ, सेकंड वाला सेकंड के साथ और थर्ड वाला थर्ड के साथ, अगर इनका हम एक एक ऑर्डर्ड पेयर बना दे तो ये बन जाएगा one A two B three C. तो ये जो इस तरीके से इस पे हमने ये, अ, ऑर्डर्ड पेयर बनाए हैं, इसको बोलते हैं फंक्शन है from X to Y. X से वाई पे एक फंक्शन अप्लाई किया गया है, इसको हम लिखते हैं function F from X to Y. ये फंक्शन है एक्स से वाई पे अप्लाई किया गया। इसी तरीके से ये बोल रहे हैं कि ये फंक्शन की तरह है, ये जो है ऑपरेशन एस्टेरिक फॉर्म में, इसको binary operation का साइन बोलते हैं। ये binary operation लगाया गया है दो सेट्स के दरमियान और ये दोनों सेट एक ही सेट है, सेम सेट, उस पे ये अप्लाई किया गया है। अब इसकी एग्जांपल क्या है कि लेट्स सपोज मेरे पास एक सेट है एस जिसके एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। ये एक मेरे पास सेट एस है जिसमें जो उसके एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स हैं। binary operation बेसिकली दो सिंबल से मिलके बना है, दो ऑपरेशंस के सिंबल से, एक प्लस का और दूसरा मल्टीप्लाई का। अगर मैं इन दोनों को इकट्ठा करूं तो ये बन जाएगा प्लस और ये मल्टीप्लाई का साइन। तो ये साइन इसमें बेसिकली जो प्लस और multiplication का साइन होता है उसको कंसीडर किया जाता है, लेकिन इसमें division का भी साइन इंक्लूड है, इसमें जो है subtraction का भी साइन इंक्लूड है। अब मैं अगर इस पे ये फंक्शन जो है एस टू एस जिसको सिंगल एस बोला है, तो ये अगर मैं इस पे फंक्शन अप्लाई करूं या इस पे ये binary operation अप्लाई करूं तो क्या होगा, मैं चाहता हूं कि मैंने प्लस का फंक्शन जो है अप्लाई करना है किस पे, एस के कोई से दो एलिमेंट्स ले लेता हूं, थ्री और फोर पे।
थ्री टू फोर पे मेरा ये binary operation अप्लाई मैंने करना है। तो क्या होगा, इसका मतलब ये है कि फर्स्ट एलिमेंट में ये ऑपरेशन जो है बाइनरी प्लस का ऑपरेशन ये अप्लाई किया जा रहा है थ्री टू फोर पे। तो जब मैं इन दोनों को प्लस करूंगा तो ये आ जाएगा आंसर फाइव। अब ये फाइव जो है इस सेट में मौजूद है, इसका मतलब ये भी बिलोंग करता है किससे, एस से। तो ये हमारा जो ऑपरेशन इस पे अप्लाई किया गया है इसको हम binary operation बोलते हैं। इसके बाद अगर मैं कहता हूं कि मुझे Multiplication का जो है ऑपरेशन अप्लाई करना है किस पे, थ्री और टू पे, थ्री टू टू पे मुझे Multiplication का, इसका मतलब है कि थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है टू के साथ, थ्री को टू से मल्टीप्लाई किया सिक्स, और सिक्स जो है इसमें मौजूद है, इसका मतलब ये बिलोंग करता है एस से। तो ये ऑपरेशन जो है जब इस पे अप्लाई किया तो इसका मतलब ये हुआ कि ये ऑपरेशन इस सेट पे binary operation है। इसके बाद आती हैं जी टाइप्स ऑफ binary operations कौन कौन सी हैं। इसकी दो टाइप्स हैं, एक कम्यूटेटिव binary operation और एक एसोसिएटिव binary operation. पहले देखते हैं जी कम्यूटेटिव binary operation क्या है। Commutative binary operation, a binary operation is said to be commutative binary operation if for all A B belongs to S. A और बी जो एलिमेंट्स हैं वो सारे एस से बिलोंग करते हैं और ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को जो है अंडर Multiplication और इसी तरीके से अंडर Addition भी सेटिस्फाई करते हो। मतलब ए मल्टीप्लाई बाय बी करूं या बी मल्टीप्लाई बाय ए करूं, दोनों का आंसर सेम आना चाहिए। इसी तरीके से अगर मैं Addition के लिखूं तो इसका मतलब ये है कि ए को जब मैं बी में प्लस करूं या बी को ए में प्लस करूं तो हमारा आंसर दोनों का सेम आना चाहिए। अब इनकी एग्जांपल क्या है कि अगर मेरे पास एक सेट एस है जिसके एलिमेंट है one two three four and five, let's suppose मैं टू और थ्री को ले लेता हूं। अगर टू में मैं थ्री को प्लस करूं और थ्री में टू को प्लस करूं तो दोनों का आंसर सेम आना चाहिए। अब टू को थ्री में प्लस करते हैं तो भी फाइव और थ्री को टू में प्लस करते हैं तो भी फाइव, इसका मतलब दोनों का आंसर सेम आ रहा है। तो ये जो है हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब ये जो ऑपरेशन होगा ये कम्यूटेटिव binary operation होगा अंडर Addition. अगर Multiplication में करें तो इसी तरीके से वो भी हमारा ऑपरेशन जो होगा commutative binary operation under multiplication होगा। इसके बाद है जी associative binary operation. Associative binary operation क्या होता है? A binary operation is said to be associative binary operation if for all A B C belongs to S. अब इसमें तीन एलिमेंट्स का जिक्र हुआ है कि वो जो तीन एलिमेंट्स होंगे वो एस सेट से बिलोंग करते होंगे। एस किसी भी सेट का नाम है, ये स्पेसिफिक सेट नहीं है। इसमें एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अंडर Multiplication और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अंडर Addition जो है वो सेटिस्फाई करता हो। अब फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है, मैं सेट ले लेता हूं जी एस। एस के एलिमेंट्स हैं one two three four five and six. अब अगर मैं एलिमेंट्स लेता हूं थ्री फोर और फाइव, थ्री फोर और five, three is A, four is B and five is C. अब अगर मैं ए बी सी के हिसाब से यहाँ पे जो है एलिमेंट्स ये लिखूं तो आते हैं three multiply by four multiply by five equal three multiply by four multiply by five. अब देखें इन दोनों का आंसर क्या आता है। Four three are twelve, twelve multiply by five, three into five four are twenty, twelve five are sixty, twenty three are sixty. दोनों का आंसर सेम आ गया। इसका मतलब एसोसिएटिव binary operation है ये अंडर Multiplication. इसी तरीके से जब ऐड करेंगे अंडर Addition तो वो भी हमारा आंसर सेम आएगा। जी तो मेरी कौम के नौजवानों, इस लेक्चर में हमने ये देखा है कि binary operations जो हैं वो कौन से होते हैं और binary operations की टाइप्स कौन कौन सी हैं।
codanics को सब्सक्राइब करें और ऐसे और लेक्चर्स सुनने के लिए यूट्यूब पर और गूगल पर mathematics with codanics सर्च करें। अल्लाह निगहबान।